प्रेस दे बेल आइकन ओन दी यूट्यूब आप जैन दोस्तों आप सभी का हार्दिक सौगत है जैन दी रियाक्शन्स पर आशा करता हूँ कि आप सभी लोग बहुत अच्छ होंगे तो आज जमा आपके लिएक लेटेस्ट एक इंपोर्टन्ट और एक बहुती दमदार हिंदों को जान से मारने की दमकी दे रहे हैं तो इसी मुद्र पर आप देखेंगे भारत की दो बहादूर बेटिया एक तरह आप देखेंगे मश्यूर पत्रकार अंजू पंकर जी को जो कि इंटर्वी लेंगी भारत की बेटी हिंदोस्ता निशेरनी और सुप्रीम कोड की दबंग वकील नाजिया खान जी का तो ये वीडियो काफी इंपोर्टेंट होगी आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा तो सिंतर देखें और चैनल पे ने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपने से लेटिस्ट इंट्रोस्टिंग और दमदार वीडियो ल जै जै शिर्राम ये बताई कि मम्ता बैनर जी की पार्टी के निताओं को क्या हो गया है इतनी बदजुबानी करें हैं वो हुमायू कबीर वो भी डरा धमकारा है लोगों को मतलब किस हरकतों पर उतरा है ये लोग पर भी ऊजhet एक अंजो जी बंगाल जो है पश्टिं बंगाल वो अब बनने चला है मुगलिस्तान और मम्ता बैनर जी के मुसलमान विधयेग हिंदुओं को मारेंगे गंगा जलमें दुबा डुबा कि बंगाल को मुगलिस्तान बनाने के स्ट्राटेजी कोई नहीं तो नहीं 36 साल लेफ फ्रंट ने मुसल्मानों के हाथ से लकडी का पैंसल हटा करके लकडी का कैरम बोर्ड इसलिए दिया था कि मुसल्मानों को पाटी के जंडे डंडे के द्वारा इस्तिमाल किया जा सकते उन्होंने मुसल्मानों के हाथ में कभी भी लकडी का पैंसल नहीं आने दिया और लकडी के कैरम बोर्ड के साथ साथ तो अब विदेशी बंदूख असलह बारूद भी दिया जा रहा है हिमाईयों कभी जो श्रीमती ममता बैनर जी के बड़े जुझाड़ू नेता और बड़े ही अजीज नेताओं में से एक मुसल्मान नेता है उन्होंने कई बार अपने दबंगई और गुंदागर्दी के हर्कतों से ममता बैनर जी साहिबा को बहुत प्रसंद किया है बहुत उनको मतलब अट्रैक्ट दिया है बहुत खुशी दिये उन्होंने क्योंके श्रीमती ममता बैनर जी हर उस लोगों का सपोर्ट करती है जो हिंदूों को अग्धात पहुंचाता है कभी हिमायों कबिर साहब भरतपूर के ओसी को मंडर करने की धंकी देते हैं कभी हिमायों कबिर साहब हमारे यहां जो दो हजार तेईस में पंचायत एलक्षन हुआ था उसमें हुडदंग और जिहादी एक्टिविटीज कराते हैं कभी हिमायों कबिर साहब लुंडी वालों को बंचुपाने के लिए देते हैं कभी हिमायों कबिर साहब लंबे लंबे कुर्टे वाले को अपने कुर्टे के और पजामे के पॉकट में राम भक्तों के उपर पथर बाजी करने के लिए देते हैं और कल तो अंधेरी रात में जो कभी यूसुप पठान की विरोध में उतरे हुए थे, कल अंहेरी रात में यूसुप पठान के पक्ष में ऐसा भड़काओ भाशन दिया है, ऐसा भाशन दिया है, कि पश्रिम मंगाल के जितने भी ठरके आजम और जाहिले आजम की फोज थी, वो उनसे बड़ी खुश हो गई, क्योंकि उन्होंने एलानिया हिमायू कभीर साहब, जो तिर्नमल कॉंग्रेस के बिदाया के, मुसल्मान बिदाया के, उन्होंने एलानिया कहा है, कि मुर्शिदाबाद की किसी मस्जिद पर नजर उठा कर देखे हिंदू, तो 30% मुसल्मा 70% हिंदूओं को गंगा जल में दुबा, दुबा कर मार कर दिखाएगा, देखिए, पिछले 2011 से 2024 तक में, श्रीमती ममता बैनर जी ने पश्रिम बंगाल की जनता को या तो टोटो दिया, या अपना बड़ा-बड़ा फुटो दिया, श्रीमती ममता बैनर जी ने अपने भा रंग डाला, लेकिन दिनमल कॉंग्रेस के नेताओं का मन काला, ये वही पश्रिम मंगाल है जहां पर श्रीमती ममता बैनर जी के लाट ले विधायाक और मंतरी, प्रहाद हकीम ने 2021 के विधानसभा एलेक्शन की कमपैनिंग में, दड़वन नियूस पेपर को एहलानिया कहा के कोलकाता मिनी पाकिस्तान है, श्रीमती ममता बैनर जी साहबा के पास कभी भी हिंदूओं के पाट पूजा के लिए समय नहीं होता है, लेकिन ईद की नमाज में पांच घंटा देने के लिए उनके पास समय होता है, श्रीमती ममता बैनर जी, राम का नाम लेने से ही इतना इतना नफरत करने लगती है कि सीधा कहती है रामिर नाम ने भी जेले पाथा वो राम का नाम उनके सामने भाट पाड़ा में छोटे से बच्चे ने लिया तो वो अपनी गाड़ी स्वार्पियो गाड़ी से खूद करके उतरी बिल्कुल स्पाइडर मैन की तरह और कहीं कि रा कि वो महर्रम का जुलूस वो ज्यादा इंपर्टेंट समझ नहीं है लेकि नाजिया जी यह समझाए मुझे कि एक तो यह हुमायू कबीर है इससे पहले भी हमने देखा कि तपंदास गुपता जो कृशी मंत्रे ममता बैनर जी के वो भी ऐसी बाते कर रहे थे फिर अभी दो बंगाल से देखिए श्रीमती ममदा बैनर जी डरी हुई तो है और उनके सारे सारे विधायक उनके सारे नेता मंत्री सबके सब दरे हुए क्योंकि जिस तरह से पश्यम मंगाल जो कभी रापिन डनादं टे गौर की जगह हुआ करती थी अज बलादकारियों की जगह है मास बलादकारियों की जगह है हुंदूओं से नफरत करने वालों की जगह बन चुकी है मौकिलिस्तैन बन चुका है और जितने स्कैम हुए है आधे से ज्यादा तिर्णमुन कॉंग्रेस के नेता मंतरी जेल की हिरासत में है और श्रिमती मंता बैरेट जी पूरी कोशिश करने के बावजूद भी उनकों बाइसत बरी करके निकाल कर लाने ही पा रही है तरी हुई तो है हर हाल में दरी हुई और कहीं ना कहीं मुसल्मान वोटर्स को आकर्शित करने के लिए जो मन में आ रहा है उन्होंने अपने विधायकों को अपने सार प्रचारकों को इतनी खुली छूट दे दिये कि किसी के भी धरम को तुम आधात पहुचाओ कोई फरक नहीं पड़ता है डाइरेक ऑन रिकॉर्ड ऑन डेटा 28% मुसल्मानों का वोट और 18% घुसपैटिया जो साइलेंट वोटर से उनका वोट उनको मिलना चाहिए इस चैलेंज ऐसे जो हिंदू है वो 10% उनको वोट करी देंगे तो कहीं ना कहीं 2056 जो बहुत जल्द आने वाला विधानसभा एलेक्षन है उसमें उनकी सरकार दुबारा बने जाएगी इसलिए वो घबरा करके ये सारे काम उकरम करने पर मजबूर हो चुगी पर नाजिय जी अभी आप ये देखो कि ममता बेनर जी के लिए तो सेट वैक ये भी है कि संदेश खाली में जो गुल खिला रहा था शाहाँ जाहाँ शेक महिलाओं के साथ बलातकार कर रहा था उत्प्रिडन कर रहा था उनका फिर उसने जमीनों पर जबर्दस्ती कबजा क कि ये पॉल पट्टी भी खुल जाए कि भाई साब तो घुस पैठी है कि मैं फिर से कहूंगी कि श्रीमती मंदा बैनर जी ने खुद भी आज हमायूं कभी ने कहा है कि बंगाल के हिंदूओं को गंगा जल में डुबा डुबा कर मारा जाएगा श्रीमती मंदामीदुल रह जमान ने कहा है कि दो महिना सेंट्रल फोर्स रहेगा उसके बाद हमी रहेंगे जिस उंगली से वोट करोगे वो उंगली काट दी जाएगी उसके बाद फिर परसो वाले दिन रात में यहां पर गौतम नाम के मेरी ऑफिस से थोड़ा सा आगे पोस्ता की जगह पर गौतम न इनर्जी और इस राजी की मुख्य मंत्रियां उन्हों ने कहा था सर पे आचल रख करके कि जो भी मुसल्मान भारते जनता पार्टी को वोट करेगा उसको अल्ला कभी माफ नहीं करेगा दूर्गापूर के मन से श्रीमती मम्तव एनर्जी ने खुद कहा कि भारते जनता पा तो भी पश्रिम बंगाल की जनता को समझना पड़ेगा कि मुखल का बादशा जेल में हैं लेकिन उसके उसकी अवाम उसकी रियाया उसकी सल्तना अभी भी बाहर में तो इसके बारे में आपके क्या विचार हैं आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिकर जरूर बताएं और एक बार फिर चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्स्ट्राइब कर दें ताकि आपके लिटेस्ट इंट्रोस्टिंग और दमदार वीडियो लाते दें तो चल लिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी इंपोर्टेंट वीडियो में तब तक अपना ध्यान रखिए जय हिंद जय भारत